मैं Pratima Singh फिर अपनी उन्हीं यादों के साथ मैं और मेरी यादें। जो आंटी के बारे में बता रही थी, मोहम्मदन फैमिली थी, उन बड़ी वाली आंटी के बड़ी बिटिया मेरी फ्रेंड थी, मुझसे दो साल छोटी थी, बहुत प्यारी फ्रेंड और आज भी वो मेरी फ्रेंड है। वो कहती है, दीदी, कोई भी ऐसा पल उसका नहीं गुजरता जब वो मुझे याद नहीं करती है। मुझे भी उसकी बहुत याद आती है। हम लोग उनके अपर फ्लोर में रहते थे, नीचे लैंडलॉर्ड रहते थे। ये बात नाहन हिमाचल प्रदेश की है। और थोड़े बड़े हो गए थे, इतना था कि खाना बनाना थोड़ा सीख लिया था हम लोगों ने, मेरी फ्रेंड ने भी और मैंने भी। तो आमतौर पे हम हिमाचल में कुछ ऐसा कल्चर है कि शाम के समय लोग घर से बाहर निकलते हैं। मम्मी पापा जैसे मार्केट से कुछ सामान लाना है या वॉक के लिए जाना है, वैसे हम लोग हमेशा ही आ, कम हमारी पूरी फैमिली वॉक के लिए, खाना खाने के बाद वॉक के लिए जाया करती थी। तो हम लोग का क्या होता था, हम लोग इंतज़ार करते थे कि उसके मम्मी पापा जाएं और मेरे मम्मी पापा जाएं। लेकिन मम्मा क्या करती थी, उसकी मम्मा भी और मेरी मम्मा भी, बेटा दाल चढ़ा दी है, सब्जी है उसको आप काट लेना, आप उसको सब्जी बना देना, चढ़ा देना, और छोटे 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 काम दे देते हैं। हम लोग क्या करते थे, फटाफट से जैसे मम्मी पापा गए फट फट से वो सब्जी वब्जी चढ़ा दी, और उसकी सब्जी भी ना जले और मेरी सब्जी भी ना जले। तो हम लोग क्या करते थे, स्टेयर केस के बीचों बीच बैठ जाते थे। दूसरी चीज़, हमारा घर जहाँ था उससे ऊपर के हिस्से से सड़क दिखाई देती थी, तो जब मम्मी पापा आते थे तो हमें दिख जाता था कि मम्मी पापा आ रहे हैं, तो वो नीचे अपने घर में नीचे भाग जाती थी और मैं अपने घर में ऊपर आ जाती थी।
बहुत एंजॉय किया करते थे और कभी ना कभी कुछ ना कुछ गलत हो ही जाता था। सब्ज़ी बनाना भूल गए, कुछ और काम करना भूल गए, डांट तो पड़नी थी। लेकिन आज आज भी वो याद आता है, वो डांट के वो पल, वो खूबसूरत पल जब हम लोग शरारतें करते थे, छुपते थे, छुप छुप के ऊपर दोपहर में आके चोंच से चोंच लड़ा के कुट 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 हमारी बातें होती थी। क्या बातें होती थी? बच्चों की क्या बातें होती है? सारे दिन भर के कुट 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 हम लोग का चलता था। बहुत इंजॉय किया। वो पल फिर ज़िंदगी में फिर नहीं आए कभी। बहुत खूबसूरत पल थे। मतलब इंतज़ार की जाती थी कि मम्मी पापा घूमने जाएँ और हम अपनी बातें करें। एंजॉय कीजिए। उन पलों को याद करके एंजॉय कीजिए। खुश रहिए। अगर उन फ्रेंड्स से आप फिर मिल सकते हैं, मिलिए, गेट टुगेदर कीजिए, उन पलों को फिर जिए। ठीक है, थैंक यू. फिर मिलती हूँ एक अपनी नई खूबसूरत याद के साथ। नमस्कार।